हेल्थ केयर के ऑथेंटिक जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएँ ताकि नया अपडेट आपको मिलता रहे।
दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है Dr K K Pandey और आपका इस चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम आपसे बात करेंगे कुछ बेसिक सिद्धांतों के बारे में homeopathy के। तो आज हम उसी के बारे में आपसे बातचीत करेंगे। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों मैं थोड़ा सा बात शुरू करूँ उसके पहले मैं कुछ एक कमेंट्स का जिक्र ज़रूर करना चाहूँगा, क्योंकि ये संबंधित उसी से है। मेरे पास बड़े सारे ऐसे कमेंट्स आते हैं, बड़े सारे ऐसे लोग मुझसे पूछते हैं कि सर ये तकलीफ़ है, इसकी दवा बता दीजिए, ब्लड प्रेशर हाई है उसकी दवा बता दीजिए, कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है उसकी दवा बता दीजिए, और भी तमाम बीमारियां हैं जिसके नाम ले करके लोग मुझसे दवा पूछते हैं। तो दोस्तों पहले तो हमको ये समझना बहुत ज़रूरी है, और मेरा आज का वीडियो बनाने का मकसद भी यही है कि एक्चुअल में प्रॉब्लम कहाँ पे है। homeopathy का सिद्धांत या तो हम अच्छे से समझ नहीं पाए हैं, या फिर हमको वो पुराने ख़यालात अभी भी हमारे दिमाग में बने हुए हैं कि जैसे एलोपैथिक दवा काम करती है कि कोई भी दवा बीमारी के हिसाब से काम करती है कि ये बीमारी है तो हमने ये दवा ले लिया। आप लोग जानते हैं homeopathy के बारे में कि होम्योपैथिक में एक बीमारी की कम से कम पचासों medicine होती हैं, बीसों medicine होती हैं, कभी-कभी सैकड़ों medicine होती हैं। तो अब उस पर्टिकुलर बीमारी में वो सारी medicine काम आती हैं। अब उसमें से सबसे बेस्ट medicine कभी-कभी लोग पूछते हैं। अभी मेरे पास एक मैसेज आया कि सर पर्टिकुलर चीज़ की एक बेस्ट medicine बता दीजिए। मुझे हंसी आ रही थी कि मैं क्या बताऊं कि किसी चीज़ की मैं एक बेस्ट medicine कैसे बता दूं। homeopathy में मान लीजिए अगर बीपी बढ़ा हुआ है तो बीपी बढ़ने में अब एक बेस्ट medicine कौन सी हो सकती है, आप बताइए। दोस्तों बेस्ट medicine वही है जो उस बीमारी को सही कर दे। उस बीमारी को वही medicine सही कर सकती है जो टोटली आप सिम्टम्स पे काम आती है। मतलब हमने उस medicine के सारे सिम्टम्स को या उस बीमारी के जो सारे सिम्टम्स हैं उस medicine के जो सारे सिम्टम्स हमने मैच कराए, जिस medicine से मैच कर गए वही medicine सबसे बेस्ट है। अब वो सारे सिम्टम्स मैच करने के लिए केवल दवा का नाम बता देना क्या काफ़ी होगा? आप खुद बताइए। उस कंडीशन में ज़रूरत पड़ती है पूरी केस टेकिंग की। जब पूरी केस टेकिंग होगी तो ऑटोमेटिक जो भी दवा होगी वो सामने आ जाएगी, क्योंकि वो किसी न किसी दवा से मैच करेगा ही। तो दोस्तों ऐसी कंडीशन में अगर हम सिर्फ ये पूछें कि सर ये बीमारी है इसकी दवा बता दीजिए, तो कोई भी डॉक्टर आपको क्या बताएगा, आप बताइए।
कोई भी डॉक्टर दवा नहीं बता पाएगा। तो प्लीज़ मैं ऐसे लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा कि कृपया इस तरीके से क्वेश्चंस ना पूछें कि सामने वाला भी मतलब मजबूर हो जाए कि वो क्या बोले, क्या दे, या फिर कोई भी दवा का नाम ऐसे ही दे दे। सिंपल सी चीज़, भाई अगर पचासों दवाएँ उसमें से किसी भी एक दवा का नाम बता दे, उस बीमारी वो भी बेस्ट दवा हो सकती है। लेकिन अब होगा क्या कि अगर मान लीजिए कोई बीमारी है, सीरियस कंडीशन में है और वैसी कंडीशन में अगर इस तरह से कोई पूछता है तो थोड़ा सा और अपने आप को लगता है कि अब सामने वाले से क्या कहें, उसको तो ये लगेगा कि नहीं हाँ डॉक्टर साहब दवा नहीं बताना चाहते हैं। लेकिन उस कंडीशन में जबकि कंडीशन सीरियस, अब किसी को सपोजिए कि अब किसी का कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ, किसी का बीपी हाई है और कुछ दवा पूछता है, अब आप बताइए कि वैसी कंडीशन के लिए क्या दवा बताई जाएगी। कोई भी दवा का आप नाम ले लीजिए, बहुत सी दवाएं हैं जो कुछ कंडीशन में काम करती है, डिजिटलिस है और दूसरी दवाएं हैं जो कि काम करती है, तो किसी भी एक दवा का नाम कैसे कोई बता सकता है? ठीक है, बीपी हाई है, नेट्रम भी दिया जाता है, बीपी हाई और दूसरी दवा भी दी जाती है। तो लोग पहले इस चीज़ को समझ लें कि किसी भी बीमारी में होम्योपैथिक में अगर दवा लेना है तो उसके लिए टोटलिटी ऑफ सिम्टम्स पे काम करना पड़ता है, सारे सिम्टम्स को एक बार कलेक्ट करना पड़ता है, उसके बाद तो फिर उसकी कोई दवा निकल के आती है। और उसको रेपर्टराइज़ करना, अगर पुराना केस है तो कम से कम ये तो ज़रूर करना चाहिए कि उसको पूरी केस टेकिंग करे, उसके बाद उसको रेपर्टराइज़ करे, रेपर्टराइज़ करने के बाद जो medicine आती है best selected medicine totality of symptom पे उसको प्रिस्क्राइब करना चाहिए। उसमें भी पेशेंट के जनरल सिम्टम्स और पर्टिकुलर सिम्टम्स दोनों को मैच करके, स्पेशली मेंटल सिम्टम्स को मैच करके तब दवा देनी चाहिए। अब बताइए कि ये सारी चीज़ें करने में कभी भी क्या दो मिनट के अंदर में दवा दी जा सकती है? सिर्फ बीमारी का नाम दे, आ, सिर्फ बीमारी का नाम आपके सामने आ जाए और दवा दे देंगे? दोस्तों कम से कम मैं तो ऐसा नहीं कर सकता, क्योंकि ऐसी कंडीशन में किसी भी इंसान की लाइफ से खेलने का मुझे कोई अधिकार नहीं है। ठीक है, I am very sorry जो लोग भी मुझे सुन पा रहे हों, मैं इस चीज़ को ज़रूर कहना चाहूँगा कि इस चीज़ को आप लोग हमेशा ध्यान में रखिए कि प्लीज़ किसी भी डॉक्टर से इस तरीके के सवालात मत पूछिए। आप आप उनसे बोलिए कि सर केस टेकिंग करिए, अधिक से अधिक क्या होगा, मैक्सिमम ये होगा कि वो अपनी फ़ीस लेगा, उसकी फ़ीस पे करके, भाई कहीं पे हम जाते हैं तो पे करते कि नहीं करते हैं किसी डॉक्टर को, और ख़ास तौर से जब पुरानी बीमारी चली आ रही है इतने सालों से उसकी दवा नहीं ले रहे होंगे क्या? हम जाते हैं एलोपैथिक में तो दवा वहाँ पे लेते हैं, क्या पे नहीं करते हैं क्या? किसी डॉक्टर को दिखाते हैं तो पे नहीं करते हैं क्या? तो आप जब होम्योपैथिक में आते हैं तो पे करने से क्यों घबराते हैं? आप क्यों ये सोचते हैं कि नहीं होम्योपैथिक में बिल्कुल फ्री में दवा मिल जाएगी? आपको फ्री में नॉलेज मिल जा रही है, ये क्या कम है? आप प्लीज़ इस चीज़ को समझिए और सही से इलाज करिए किसी चीज़ का, तो हर चीज़ का इलाज संभव है, लेकिन प्रॉपर तरीके से करेंगे तब।
इसको कोई भी अदरवाइज़ मत ले, मेरा किसी का दिल दुखाने का कोई मकसद नहीं है। फ्री में बताने की बात होती, मैं बताता भी हूँ, इस चीज़ को मैं कभी भी अवॉइड नहीं करता हूँ। लेकिन जहाँ पे मुझे लगता है कि नहीं हाँ ये कंडीशन क्रिटिकल है और वैसी कंडीशन में ऐसे दवा बता देना सामने वाले की जान से खेलना होगा, तो वैसी कंडीशन में मैं थोड़ा सा रूड बन जाता हूँ, नहीं बताता हूँ। तो इस चीज़ को आप समझो, मेरा कोई भी फीलिंग्स ऐसी नहीं है कि किसी को हर्ट करना या किसी को गलत तरीके से पेश आना, लेकिन कंडीशन ऐसी बन जाती है कभी कभी कि वैसा करना पड़ जाता है। तो I am very sorry अगर किसी का दिल कभी भी किसी भी बात से दुखा हो तो मैं दिल से क्षमा माँगता हूँ उस चीज़ के लिए। लेकिन एक बात सलाह ज़रूर देना चाहूँगा कि प्लीज़ कभी किसी से दवा मत पूछिए, कोई बीमारी के नाम पर उसकी पूरी केस टेकिंग करवाइए। अगर भी कोई बीमारी बहुत पुरानी है तो और कोई क्रिटिकल कंडीशन है तो नॉर्मली में तो कोई भी दवा आपको बता देगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तों आज मुझे आपसे यही बात करनी थी, और अगर बात अच्छी लगी हो और आपको लगता है कि ये बातें और भी लोगों को पता होनी चाहिए तो प्लीज़ इस चीज़ को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बताइए, उसको उनसे कहिए कि इस चीज़ को फॉलो करें। ओके दोस्तों, फिर मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ में। फिर तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। नमस्कार दोस्तों।